मेरी फुलवारी में एक बार आप सभी लोगों का फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज हम फिर एक नए वीडियो के साथ आपके सामने हैं। जैसा कि आप सामने देख रहे हैं, मेरे सामने कुछ छोटे-छोटे गमले रखे हुए हैं, जिसमें मैंने मिट्टी पहले से ही भर लिया है। तो आज क्योंकि दोस्तों सर्दियाँ आने वाली हैं और सर्दियों की पौध लगाने का ये बिल्कुल सही समय है, तो आज मैं नर्सरी से कुछ छोटे-छोटे पौधे लाई हूँ, जिसको मैं इन गमलों में लगाने वाली हूँ। तो आपको भी मैं ये वीडियो आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ कि आप भी देखिए कि किस तरीके से अब हम नए पौध लगाने लगा सकते हैं। उसको लगाने का सही वक्त आ गया है। तो आप देखिए कि मैं क्या लेकर आई हूँ। ये है दोस्तों, देखिए मैंने गजानिया के चार पौधे खरीदे हैं, बल्कि एक और लिया है, पांच पौधे हैं। अभी ये पौधे इस तरीके से ये दस-दस रुपए का उसने हमें दिया है पौध। ये इसमें बहुत अच्छे कलर होते हैं, बहुत ही वेरिकेटेड फूल निकलते हैं। अभी उसने कहा था कि <clears throat> इसमें मल्टी कलर के फूल निकलेंगे, लेकिन अभी इसमें कौन से पौधे में कौन सा फूल निकलेगा ये तो अभी पता नहीं चल पाएगा। लेकिन इसमें अलग-अलग डिफरेंट कलर के फूलों के पौधे हैं, तो ये जब थोड़े बड़े हो जाएंगे तो इसकी कलियां निकलेंगी तो अपने आप पता चल जाएगा। तो ये पौध आसानी से लग जाएगी और ये बहुत ही खूबसूरत पौधा है सर्दियों का। दूसरा अगर देखें तो ये विनका लेकर हम आए हैं। विनका का एक ही पौधा लिया है, छोटा था लेकिन इसका फूल खिला था तो कलर मुझे पता चल गया, इसलिए मैंने इसको ले लिया है विनका। और अब दोबारा जाऊंगी तो और भी जो कलर होंगे वो मैं विनका के लेकर आऊँगी। अभी शुरुआत में एक ही लाई हूँ। और ये पिटूनिया है, आप देखिए ये पिटूनिया की पौध है। इसमें भी मल्टी कलर नर्सरी वाले ने मुझे बताया है, तो इसमें भी थोड़े दिनों के बाद कलर पता चल जाएंगे कि कौन से कलर इसमें लगने वाले हैं। साथ में ये कोलियस की एक स्टिक मैंने उससे ऐसे ही मांग ली है। अब इसे किसी गमले में मैं लगा दूंगी और इससे भी नया पौधा बन जाएगा, तो उससे कई पौधे बन जाएंगे। तो अब इसको हम लोग लगाने की शुरुआत करते हैं। इन पौधों को मैंने जो है देखिए बहुत ही सावधानी से इसको निकाल लिया है। आप इसको निकालने में थोड़ी सावधानी रखें। और ये जो मेरा पॉट है इसमें अभी क्योंकि ये पौधे छोटे हैं तो इसमें दो पौधे मैं एक साथ लगा दूंगी। उसके बाद अलग पॉट में इसको सेपरेट कर दूंगी अलग-अलग। तो अभी शुरुआत में थोड़ा बड़ा होने तक 15-20 दिनों तक मैं इसको दो-दो लगा देती हूँ, क्योंकि ये पॉट थोड़ा सा मेरा 10 इंची का है, बड़ा है। इसी तरीके से यहाँ भी मैं दो इसके लगा देती हूँ, दो पौधे यहाँ पे लगा दूंगी। उसके बाद गजानिया है, गजानिया को भी मैं इस पॉट में लगा देती हूँ। और गजानिया के भी अभी दो-दो पौधे, तीन-तीन पौधे आप एक साथ लगा सकते हैं। और जैसे बड़े हो जाएंगे आप इसको अलग-अलग गमलों में रिपोर्ट कर देंगे तो ये बहुत ही अच्छे चलेंगे। तो दोस्तों आ, उसके बाद आप इसको लगाने के बाद आप इसमें पानी दे दीजिए और पानी देने के बाद जो है ये फिर इसको छाया वाली जगह पे रखना होगा, क्योंकि अभी शुरू में अगर आप इसे धूप में रख देंगे तो ये पौधे ख़राब हो सकते हैं, ज़्यादा धूप अभी सहन नहीं कर पाएँगे, क्योंकि इनको अपनी जगह से दूसरी जगह बदला गया है और पौध अभी छोटी है। तो आप छाया वाली जगह पे एक हफ़्ते के लिए रख दीजिए, फिर इसकी जड़ मजबूत हो जाएगी, उसके बाद इसे हल्की धूप में भी आप रख सकते हैं। तो दोस्तों, आज इस वीडियो में यही आपको दिखाना था कि अब सर्दियाँ शुरू हो चुकी हैं, अक्टूबर आधा बीत गया है, तो आप इसको जो है इस तरीके के नए नए पौधे नर्सरी से लाकर सर्दियों के लिए अभी से पौधे लगाने शुरू कर दें, क्योंकि अभी से जब पौधे लगाएंगे तो ये इनका जब समय आएगा नवंबर दिसंबर में, तो ये बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग करना शुरू कर देंगे। अब इस वीडियो को यहीं समाप्त करती हूँ। अगले वीडियो में फिर किसी टॉपिक के साथ मिलूँगी, तब तक के लिए धन्यवाद।